हेलो नमस्कर दोस्तों स्वागत है आपका विकम टेक्निकल के ओफीसेल यूटूब चैनल पर और दोस्तों आज का वीडियो पूरा लाश्ट तक देखना आपको काफी जाद इसमें नौलीज मिलने वाला है और बहुत कुछ यहां पर बताने वाला हूँ और प्रॉपर तरीक से और सही तरीका क्या है वो भी आपको बताऊंगा और दोस्तों आपके इस वीडियो में बताने वालों बेसिकली के प्ले स्टोर ने 59 एप्लिकेशन जो चाइनीज अप्लिकेशन है उन्हें हटा दिया है इसमें सामिल है हमारे पॉपलर कुछ अप्लिकेशन जैसे के टिक अधरा दिया गया और दोस्तों यहाँ पर लेके चलते हैं आपको टोक पर तो टोक की वी बताऊं कि यहाँ पर यह भी प्रोपर तरीके से रन कर रहा है यानि कि जब तक इनके सर्फ डाउन नहीं होंगे तब तक यह टिक टोग एप्लिकेशन रन करता रहेगा ठीक है और हो सकता है कि in future इनका जो APK है वो लोगों को दे दी जाए तो उससे लोग अपना काम चला सकते हैं लेकिन अगर इनका server तो आपको ले चलते हैं हम अपने play store में और आपको दिखाते हैं कि hello application और tik-tok application प्लेश्टोर में है या नहीं तो सबसे पहले तो हम tik-tok को देख लेते हैं तो यहां पर आप देख सकते हो कि सबसे उपर आता था tik-tok लेकिन यहां पर tik-tok application रिमूब कर दिया गया है इसके ब दोस्तों बात करते हैं अगर hello application की इसके भी बहुत सारी यूजर्स हैं और यह एक Chinese application था तो यह hello application भी प्लेश्टोर की तरफ से हटा दिया गया है ठीक है और यहां पर आप स्क्रीन पर देख सकते हो पूरी लिष्ट की लिष्ट के कितने application हटा दिये गये हैं टोटल 59 application जो क चाइने जब धी किसंदे हटा दिये गए तो दोस्तों यहां पर हम बात करने वाले के टिक टॉक को क्या से पर्मानेंट ली हम डिलीट कर सकते हैं उसके बारे में बात करते हैं तो simple आपको करना क्या है कि मी वाले सेक्षन पर चले जाना है इसके बाद दोस्तों यहां पर three line का option यान कि three dot option मिल जाता है simple इस पर आपको क्लिक कर देना इसके बाद delete account का आपको option मिल जाता है तो simple आप delete account पर क्लिक कर देना है और delete account पर क्लिक करने के बाद जो आपका mobile number होगा उस पर एक verification code जाएगा उस code को यहां पर डाल कर continue करती है ठीक है लेकिन दोस्तों बताना चाह का थे हैं कि आपका account पूरी तरह से delete हो तो आपको करना क्या है कि दोबारा सेonal login नहीं करना अगर आप 30 दिन तक इसे login नहीं करोगे तो आपका जो account है permanently delete हो जायगा अगर इससे पहले आपने login कर लिया तो आपका फिर से reactive हो जाएगा अगर और फिर से आप जब delete करोगे तो तो अगर आप एक बार इसे डिलीट करना चाहा तो पर्मेनेटली तो आप 30 दिन तक इसे लॉग इन मत करना डिलीट करने के बाद तो दोस्तो आयोप आपको सबको समझ में आ चुका होगा और यह जो चाइनीज अप्लिकेशन है वो डिलीट हुई है तो वो सही है या नहीं व आप मुझे कॉमेंट करके जरूर बताना और आपको यह वीडियो कैसा लागा बो भी मुझे कॉमेंट करके जरूर बताना और यह एप्लिकेशन वापस आ सकती है या नहीं यह भी हमें कॉमेंट करके जरूर बताना